हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका aadiyogasant के चैनल पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं ज्योतिष विद्या के बारे में, जानेंगे ज्योतिष विद्या के सच के बारे में। दोस्तों क्या ज्योतिष विद्या सच में काम करता है या फिर आपको ज्योतिष के नाम पर बेवकूफ बनाया जाता है या फिर आप खुद बेवकूफ बनना चाहते हैं? देखिए, हर व्यक्ति चाहता है कि मेरा भविष्य कैसा हो और प्रत्येक व्यक्ति चाहता है कि उसके जिंदगी में पैसे हैं कि नहीं, और हर आदमी चाहता है कि पैसा कमाओ, जिंदगी के सभी सुख और वैभव को भोगूं। लेकिन क्या ये सच है? कितने प्रतिशत तक ये बात सच है? देखिए, प्रत्येक व्यक्ति को उतना ही मिलना होता है जितना कि उसके भाग्य में लिखा है, या फिर यूं कह सकते हैं कि लॉ ऑफ अट्रैक्शन के अनुसार जो भी उसकी फ्रीक्वेंसी है, जो भी उसकी मेंटलिटी है, उसके अनुसार मिलेगी, या फिर वह जिस तरह के वातावरण या फिर इन्वायरमेंट में रहता है, वह अपने आप को किस तरह से विकसित करता है, ये सब डिपेंड करता है उसके भाग्य के ऊपर। दोस्तों ज्योतिष विद्या के नाम पर हम सभी को यह बताया जाता है कि अगर आपके हाथ में एम है तो करोड़पति होंगे, आपके हाथ में लंबी लाइन अगर यहाँ से सीधा यहाँ तक जा रही है तो आप करोड़पति होंगे, और बहुत सारे ऐसे साइन हैं जो कि बताते हैं कि आपका जो जीवन है वो बड़ा ही खुशहाल है, आपका वैवाहिक जीवन, आपका बचपन, आपका स्टडी, सब कुछ। लेकिन क्या वह ज्योतिष जो आपके भाग्य को बता रहा है, जो आपके हथेलियों को देखकर आपके भविष्य को बता रहा है, तो वह ज्योतिष खुद अपना भाग्य क्यों नहीं लिख पा रहा है, बल्कि दूसरे का हाथ देख करके और लकीरें देख करके और रटी रटाई विद्याओं को एक्सेप्ट करके वह आपका भाग्य बदलने चला है। तो वह अपना भाग्य क्यों नहीं बदल पा रहा है और उन विद्याओं को बताने के लिए आपकी हाथों की रीडिंग कर रहा है, और रीडिंग करने के बाद कह रहा है आपके भाग्य में ये था, भाग्य में वो है, आपके साथ ये घट चुका है, घट चुका है। नब्बे परसेंट बातें ऐसी होती है जो कॉमन होती है और हर व्यक्ति के जिंदगी में वह घटता है। ऐसा बता दीजिए कोई व्यक्ति जो कि कभी गरीब ना रहा हो, या कभी पैसे की तंगी ना झेला हो, या फिर कभी उदास ना हुआ हो, या कभी धोखा ना खाया हुआ, कोई ऐसा व्यक्ति बता दीजिए। प्रत्येक व्यक्ति कहीं ना कहीं धोखा खाता है और कुछ ना कुछ उसके साथ घटनाएं घटी रहती है, उन्हीं सब बातों को वह बोल रहा होता है। आपको लगता है कि ज्योतिष सच में अच्छा बोल रहा है और फिर वह आपको और मोटिवेट करता है और मोटिवेट करता है, आपके भाग्य में ये आने वाला है, वो आने वाला है, जो कि आपको पहले वो चीजें नहीं मिली है। कोई ऐसा व्यक्ति आपको मिल रहा है जो आपको मोटिवेट कर रहा है, कोई ऐसा व्यक्ति आपके मनोबल को बढ़ा रहा है, कोई ऐसा व्यक्ति आपके खुशी को बरकरार रख रहा है और करने की कोशिश कर रहा है जो कि पहले लोग नहीं करने दे रहे थे आप। बस आप उन्हीं सब चीजों के चक्कर में फंसते हैं और एक चीज भूल जाते हैं कि बिना कर्म किए आपको फल नहीं मिलेगा।
भगवत गीता में श्री कृष्ण कहते हैं कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन। बिना कर्म किए आपको कोई फल नहीं मिलता है और कर्म अगर आप करते हैं तो फल की इच्छा ना करें। यह सब नियति के हाथ में है, जिस तरह के आप कर्म करेंगे उसी तरह का आपको फल मिलेगा। इसीलिए ज्योतिष विद्याओं के चक्कर में न पड़ करके अपने भाग्य पर, अपने पुरुषार्थ पर ध्यान दीजिए, यही बेहतर होगा आपके लिए। नहीं तो अगर ऐसा सच में होता तो प्रत्येक ज्योतिष सबसे पहले करोड़पति होता, अरबपति होता। पहले वो अपने भाग्य को बदलता और आपको वह विद्या बताता ही नहीं, वो आपके बारे में बोलता ही नहीं कि इसको करने से ये हो जाएगा, उसको करने से वो हो जाएगा। क्योंकि अगर आपको अली बाबा का खजाना मिल जाए तो क्या आप बताओगे किसी को? नहीं, आप उसका इस्तेमाल खुद करोगे, भलाई के लिए चाहे बुराई के लिए। उसी तरह से ज्योतिष सच कितना है यह आपको अपने दिमाग से सोचना होगा, किस तरह से आप सच कर सकते हैं। और वह सच करने का सिर्फ एक ही तरीका है, अपना पुरुषार्थ और भाग्य पे भरोसा, बस। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में फिर से एक नए टॉपिक को लेकर। जब तक के लिए इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए।